हेलो टेक एंथोजीज वेलकम प्रिटेक एंथोजियास यूटूब चानल और आज की वीडियो में हम देखेंगे हाउ टू मेक कॉज्म रोबोत विट आडियो नो पार्ट 2 यह इस वीडियो का पार्ट 2 है अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो पहले उसे देखी इसके बा तो चलिए हम सबसे पहले रोबोट के कनेक्शन देख लेते हैं हम गेर मोटर्स को मोटर ड्राइवर के साथ कनेक्ट कर देंगे मोटर ड्राइवर के 1-2-3-4 इंपूट पिन को हम आडियो के एनलोप पिन 0-1-2-3 पर लगा देंगे हमने रोबोट के अंदर दो सरोव मोटर्स लगा है हम दोनों सरोव मोटर्स के ग्राउंड पिन और वीइन पिन को एकी साथ कनेक्ट कर देंगे स्रोव मोटर के सिंगेल पिन पिन को हम आडियो के डिजिटल पिन 5 और 6 पर लगा ivर लगाएंगे अब हमें Bluetooth मोडुल कनेक्ट करेंगे Bluetooth मोडुल की ग्राउंड और वीम पिन को आडियो के ग्राउंड और थाई होल्ट पिन से कनेक्ट करेंगे और Bluetooth की RX pin को Arduino के TXES के सब कनेट करेंगे और Arduino की RX pin को Bluetooth model के TXPIN के सब कनेट करेंगे आपके अंदर जो LED है उसे हम Arduino के pin नंबर 13 पर कनेट कर देगे अब हम Arduino motor driver और servo motor की ground और voltage pin को एकी साथ कनेट कर देंगे और इसे power देने के लिए और एक extra wire लगा देंगे आप इसे 9 hood battery से power दे सकते मैं याप पर इसे सिदा charger से कनेट करने वाला हूँ तो अब सारी connection हो चुके अब हम इसे प्रोग्राम करेंगे तो यह हमारा प्रोग्राम है यहाँ पर हमने सबसे पहले सरो मोटर और मोटर डाइवर के इस को देखलेर किया है यहाँ पर हमने रोबोट के आगे पीछे और लेफ राइट भूने के लिए function को define किया है यहाँ पर हमने सरो मोटर और मोटर डाइवर के पीज सेटप किये यहाँ पर हमने भाइल लूप लिया है यहाँ पर मोबैस से आने वाले सिग्नल वैल्यू में स्टोर हो जाएगी यहाँ पर EPS कंडिशन में वैल्यू के according उसके functions कॉल किये है तो यह हमारा पूरा Cosmo Robot के लिए प्रोग्राम है इसके लिंग आपको डिस्कित में मिल जाएगे आप वासे इसे देख सकते है प्रोग्राम को अफ्लोड करते हुए हमें डूटिफ को डिस्कनेट करना है तो चलिए अब हम चलते हैं अपने मोबाइल के तरफ हमें अपने एंडर्ड मोबाइल के अंदर आडिनो डूटिफ आर्सी कर यह अप्लिकेशन डूड करना होगा प्रेक्टवर पर जाकर हम इसे इंस्टर्ड करना होगा मोबाइल ब्लूटिफ को यह सी जिरोफाइल के साथ पेर करेंगे पासवर्ड में आपको 1234 या फिर 000 पासवर्ड डालना होगा अप्लिकेशन को भी हम आडिनो के यह सी जिरोफाइल के साथ कनेट करेंगे तो अब हमारा कोज्मो रोबोट पूरी तार से तायर है आप एक से पेस्टे हम मोबाइल के दूर कांट्रोल कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियों बस इतना ही अब हम मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर गुडबाइ